नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Patanjali classes Rajasthan YouTube channel में। आज हम डे टू स्टार्ट करेंगे और डे टू के अंदर हम शामिल कर रहे हैं महिला और बच्चों के खिलाफ अपराध और कानूनी प्रावधान। जो हमारा Rajasthanpolice का पाँच नंबर का मैटर है उसको यहीं से कवर करवाया जाएगा। हम रेगुलर आपको नौ से दस प्रश्नों की सीरीज प्रोवाइड करवा रहे हैं और नौ से दस प्रश्नों की ये सीरीज आपके लिए एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है। ठीक है, तो मेरे साथ अंत तक आपको जुड़ा रहना है। तो वह कानून जिसकी सहायता से महिला उसी घर में रह सकती है, ठीक है, तो पहला कानून है वो ऐसा घरेलू हिंसा कानून दो हज़ार पाँच के तहत महिला जिस घर में विवाद हुआ है वह उसी घर के अंदर रह सकती है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन उम्मीद करता हूं क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट हमारा घरेलू हिंसा कानून के प्रमुख बिंदु कौन से हैं। देखो प्रमुख बिंदु कौन कौन से हैं। यदि किसी महिला को घरेलू परेशान किया जाता है, उस पर अत्याचार किया जाता है, तो महिलाएं कुछ डिसीजन ले सकती है और वो डिसीजन कौन कौन से हैं। महिला अपने बैंक और पैसे का इस्तेमाल रोक सकती है, ठीक है, घर का बंटवारा करके उसी में रह सकती है। इसके अलावा मानसिक प्रताड़ना का मुआवजा ले सकती है। यदि वह महिला चाहे तो न्यायालय के जरिए अपने आप को मुआवजा दिलवा सकती है। ठीक है, इसके तहत अत्याचार के खिलाफ सीधे न्यायालय में पेश हो सकती है। तो चार प्रमुख घरेलू हिंसा कानून जो कि दो हज़ार पाँच के अंदर पारित हुआ था, इसके प्रमुख बिंदु मैंने आपको बता दिए हैं। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं हम। नेक्स्ट हमारा आईपीसी की किस धारा के तहत दहेज के प्रता-, दहेज के लिए प्रताड़ित करना कानूनी अपराध है। देखो आईपीसी जो India penal, Indian penal code है उसकी धारा चार सौ अट्ठानवे ए के तहत दहेज के लिए प्रताड़ित करना, किसी भी महिला से आप दहेज की मांग नहीं कर सकते। ठीक है, यदि ऐसा करता पाया गया कोई व्यक्ति या फिर उसका रिश्तेदार, तो उसको तीन वर्ष की क्या हो सकती है, सजा हो सकती है। बात क्लियर हो गई। तो तीन वर्ष की आपको सजा हो सकती है। कितने वर्ष की? तीन वर्ष की। इसके अंदर एक शब्द का वर्णन है, वो शब्द है क्रूरता। क्रूरता शब्द का वर्णन किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं हम। नेक्स्ट है हमारा विवाहित स्त्री को बहला फुसलाकर के मकसद से ले जाना आईपीसी की किस धारा के अंतर्गत आता है। तो किस धारा के अंतर्गत आता है यदि विवाहित स्त्री है कि एग्जाम्पल बता रहा हूं, यदि कोई विवाहित स्त्री है और उसे बहला फुसला कर उसे शादी करने का झांसा देकर यदि कोई व्यक्ति लेके जाता है, ठीक है, और यदि इसके विरुद्ध केस दर्ज करवाती है महिला, ठीक है, तो वो चार सौ अट्ठानवे के तहत उस पर केस दर्ज होगा। धारा आईपीसी, आईपीसी कौन सी धारा? आईपीसी चार सौ अट्ठानवे धारा के तहत उस पर केस दर्ज किया जाएगा, ठीक है। किस एक्ट की वजह से एक महिला तलाक की अर्जी मात्र से गुजारा भत्ता ले सकती है? तो एक एक्ट था हमारा Hindu marriage act. Hindu marriage act के अंदर प्रावधान ये किया गया है कि यदि महिला अपने पति से तलाक की अर्जी लगा देती है कोर्ट में, तो उसके बाद भरण पोषण का वो क्या ले सकती है, गुजारा भत्ता ले सकती है। तथा इसी एक्ट के अंदर एक प्रावधान और है, इसी एक्ट की एक खास बात यह है, यह है कि वो अपने गुजारा भत्ता को डबल भी करवा सकती है, ठीक है। यदि उसके लिए खर्चा कम पड़ रहा है तो वो आपका, आपको खर्चा ज़्यादा भी देना पड़ सकता है, ठीक है। बात क्लियर हो गया। तो ये बात कौन से सेक्शन में लिखी गई है? तो सेक्शन नंबर 24 के अंदर इस चीज़ का वर्णन है। सेक्शन नंबर 26 को भी यहीं कवर करेंगे। सेक्शन नंबर 26 कहता है कि यदि महिला विवाहिता के पास बच्चे हैं, ठीक है, तो वो बच्चों के भरण पोषण और सुरक्षा से संबंधित गुजारा भत्ता की भी मांग कर सकती है। आपके ये प्रश्न, आपके जो ये चैप्टर है वो महिला कानून और बच्चों के अपराध और उनके संरक्षण में पूछे जाएंगे, इसी तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे। नेक्स्ट है हमारा ससुराल पक्ष की ओर से की गई क्रूरता, जिसमें मारपीट हो गया, खाना ना देना, दहेज प्रताड़ना, किस आईपीसी धारा में शामिल है? तो कौन सी आईपीसी धारा में शामिल है? तो वो आईपीसी चार सौ अट्ठानवे के अंदर मैंने अभी आपको फिलहाल थोड़ी देर पहले ही बताया था, ठीक है। तो आईपीसी की धारा चार सौ अट्ठानवे के अंदर ऐसा वर्णित है। क्रूरता शब्द है, क्रूरता से मतलब यह है कि मारपीट कर दिया, ठीक है, विवाहिता के साथ खाना नहीं दिया, ठीक है, इसके अलावा काम ना करने देना, जो आपको मानसिक, जो किसी भी तरह की मानसिक प्रताड़ना भी शामिल है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा मानसिक प्रताड़ना में शामिल क्या क्या है। देखो मानसिक प्रताड़ना में क्या क्या शामिल है, मनपसंद नौकरी नहीं करने देना या फिर काम नहीं करने देना, खाना पीना ना देना, मनहूस शब्द कहना, ताने देना, मायके नहीं जाने देना, पढ़ाई ना करने देना, आने जाने पर रोक लगाना, तो ये सभी किसमें शामिल है, मानसिक प्रताड़ना में शामिल है। बात क्लियर हो गया, ठीक है। तो आपके इसी तरह के प्रश्न एग्जाम में पूछे जाएंगे। सभी महिलाओंकेअधिकार की रक्षा कौन से अधिनियम, अधिनियम में की गई है? तो वो अधिनियम है हमारा महिला संरक्षण अधिनियम 2005 के अंदर महिलाओं के सभी राइट्स की क्या की गई है, रक्षा की गई है, ठीक है। बात क्लियर।
नेक्स्ट प्रश्न है, विवाहित महिला को भरण पोषण का अधिकार किस धारा के तहत मिलता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो विवाहित महिला को भरण पोषण का अधिकार, भरण पोषण का मतलब खाने पीने का अधिकार, जीवन जीने का अधिकार दिया जाता है, ठीक है। जीवन जीने का तो नहीं कह सकते, लेकिन भरण पोषण, भरण पोषण होगा तो ही जीना हमारा मुमकिन होगा। तो वो आईपीसी की इंडियन पेनल कोड धारा 125 के तहत महिला को भरण पोषण का अधिकार दिया जाता है। तो इसी के साथ हमारा ये छोटा सा सेशन समाप्त होता है। नेक्स्ट सेशन कल सुबह आठ बजे आपको मिल जाएगा। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपको जल्द ही मिल सके। धन्यवाद। Thank you so much.